हेलो दोस्तों, मैं Pankaj Edu-Tech यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल बटन बत-, हिट करना मत भूलिए, क्योंकि इससे आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। साथ ही इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों, मित्रों और परिवारजनों के बीच, जिससे कि वो स्टॉक मार्केट के बारे में सीख सकें और इससे मुनाफा कमा सकें। इस वीडियो के माध्यम से आप अपने निवेश को दोगुना, तिगुना, चार गुना, पाँच गुना तक कर सकते हैं, बशर्ते आप इस वीडियो को पूरा देखें। कुछ लोग वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं और स्टॉक में बाई कर लेते हैं, तो कभी तो उनको फ़ायदा होता है और कभी नुकसान भी हो जाता है, क्योंकि वो इस वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं, जिससे कि महत्वपूर्ण जानकारी उन तक नहीं पहुंच पाती है। स्टॉक में निवेश करना बहुत ही सावधानी के साथ करना होता है। अगर आपने इसमें सावधानी नहीं बरती तो फ़ायदे के बदले आपको नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। इसलिए इस तरह के वीडियो आप कभी भी स्किप मत करिए, आधा अधूरा वीडियो मत देखिए, कृपया पूरा वीडियो देखिए, जिससे कि चीज़ें आपको समझ में आ जाएं। और अगर एक बार आपने इन चीज़ों को समझ लिया तो आप कभी भी नुकसान नहीं उठाएंगे, हमेशा ही आपको फ़ायदा ही होगा। तो उम्मीद है कि आप मेरी सलाह को ज़रूर मानेंगे। जैसे कि आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह मानते हैं, वैसे ही मेरी सलाह भी आपको माननी है। चलिए हम शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। और आज मैं आपके लिए एक बहुत अच्छा स्टॉक लेकर आया हूं, HCL Technology. आप जानते हैं कि कोरोना के समय में टेक्नोलॉजी का महत्व काफ़ी बढ़ चुका है। इस कोरोना काल में हम पूरी तरह से टेक्नोलॉजी पर डिपेंड हो गए हैं। अभी आप यूट्यूब में वीडियो देख रहे हैं, ये भी टेक्नोलॉजी का ही एक हिस्सा है। इंटरनेट, मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप्स, ये सभी टेक्नोलॉजी के भाग हैं। आज हम बिना मोबाइल फ़ोन के नहीं रह सकते, बिना इंटरनेट के जी नहीं सकते हैं, बिना लैपटॉप के पढ़ाई नहीं हो सकती है। हम अपने जीवन के छोटे से छोटे और बड़े से बड़े काम बिना टेक्नोलॉजी के नहीं कर सकते हैं। अब इसके बिना जीवन संभव नहीं है। तो इन्हीं चीज़ों का फ़ायदा जो है टेक्नोलॉजी में इन्वॉल्व कंपनियों को हो रहा है, क्योंकि आजकल हर एक काम, खाना बनाने से लेकर खाना खाने, दवाइयों, इलाज करने, सीखने, शिक्षा प्राप्त करने, सिखाने, सभी में टेक्नोलॉजी का उपयोग हो रहा है। तो ये कंपनियां दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की कर रही हैं और इनके साथ हम भी तरक्की कर सकते हैं अगर हम इनके स्टॉक्स में निवेश करें तो हमारा धन दुगना, चार गुना और लंबे समय में तो क्या पता कितना ये रिटर्न देंगे, आप सोच नहीं सकते हैं। तो चलिए हम HCL Technology जैसी महत्वपूर्ण कंपनी के बारे में और अधिक जानने की कोशिश करते हैं। तो HCL technology का शेयर प्राइस आज 0.38% बढ़ा है एक दिन में। आज निफ्टी 50 के कई स्टॉक्स में रिकवरी देखने को मिली है, तो इस स्टॉक ने भी रैली में भाग लिया है। तो आज मान सकते हैं कि एक दिन में HCL technology का स्टॉक जो है लगभग फ्लैट है, लेकिन इसका चार्ट आपको ग्रीन दिख रहा है। काफ़ी उतार चढ़ाव के बाद ये जो चार्ट है फ्लैट हुआ है। चलिए आगे देखते हैं कि HCL technology का पास्ट परफॉर्मेंस कैसा रहा है। अगर हम इसके वन वीक के रिटर्न की बात करें तो एक वीक में ही इसने शानदार रिटर्न दिया है। एक वीक में ही इसने अपने निवेशकों को 6.10% का रिटर्न दिया है और यही रिटर्न पाने के लिए आपको बैंक में एक साल का इंतजार करना पड़ता है, तब कहीं जाकर बैंक आपको 5 से 6% रिटर्न देती है, उसमें भी टैक्स काटती है। तो ऐसे स्टॉक को आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है जो इतना बढ़िया रिटर्न देते हैं। और भी आगे इससे भी ज़्यादा रिटर्न होगा, वीडियो में बने रहिए और देखते रहिए इस वीडियो को और मन लगाकर ध्यान लगाकर सुनिए। ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। यह वीडियो आपकी ज़िंदगी को बदल देगा, आपके सोचने का तरीका बदल देगा, आपके जीने का तरीका भी बदल ही देगा। वन मंथ में अगर हम बात करें तो इस स्टॉक ने 11.08% का रिटर्न दिया है। तो अगर आप वन वीक में ही प्रॉफिट बुक कर लेते 6% का, तो ये 11% का प्रॉफिट से आप चूक जाते हैं। इसीलिए मैं कहता हूं कि स्टॉक में लंबे समय तक निवेश करने से कितने फायदे हो सकते हैं। ये दुनिया का सातवां अजूबा है जिसको कि कोई भी समझ नहीं सका है। और क्योंकि लोगों में धैर्य की कमी होती है, इसलिए वो इस लंबे समय तक के जो जो रिटर्न होते हैं, कई गुना आपके निवेश हो जाता है, उससे वंचित रह जाते हैं। इसलिए स्टॉक मार्केट में धैर्य का होना बहुत ज़रूरी है और साथ में साथ ही स्टॉक को सीखना बहुत ज़रूरी है। और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको वही सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब देखिए, एक साल में इसने 33.42% का रिटर्न दिया है। अगर आप 11% से ही संतुष्ट हो जाते तो एक साल में आपको 33% का मुंह देखने को नहीं मिलता। इसीलिए धैर्य रखना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए, तीन साल में 156% का रिटर्न दिया है। 156% बहुत मायने रखता है। तीन साल में आपका जो धन है ढाई गुना हो चुका है। ठीक है, अगर आप इसमें एक लाख रुपए निवेश कर किए होते तीन साल पहले तो आज की डेट में आपका धन जो है दो लाख छप्पन हजार हो चुका होता, जो कि बहुत ज़्यादा है। तो अगर आप एक सौ छप्पन परसेंट से संतुष्ट हो गए तो आगे के रिटर्न भी आपको नहीं देखने को मिलते हैं। तो देखिए पाँच साल में इसने दो सौ परसेंट का रिटर्न दिया है, मतलब आपका धन जो है पाँच साल में चार गुना हो गया और बैंक में दोगुना होने में ही बारह साल लग जाते हैं। तो क्या आपको HCL technology जैसी स्टॉक में निवेश नहीं करना चाहिए? तो आप क्या सोच रहे हैं कि अब इस वीडियो को देखना बंद करें और जाकर सीधे बाजार तो अभी खुला ही होगा तो उसमें निवेश कर दें, स्टॉक खरीद लें? आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन ये पूरा वीडियो ज़रूर देखिए जिससे कि और भी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। एक बार अगर आपने ये सारी चीज़ें जान ली तो आप आगे चलकर डिसीजन खुद ले पाएंगे, ऐसा मैं चाहता हूं। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहें। तो ये स्टॉक के चार्ट से आपको काफ़ी कुछ सीखना है। ये स्टॉक का चार्ट जो है हमेशा ऊपर की तरफ ही बढ़ता है। अगर कभी इसमें थोड़ी सी गिरावट होती है तो कुछ दिनों बाद रिकवरी देखने को मिलती है और वो कई गुना ऊपर भागता है। पहले ये स्टॉक धीरे-धीरे ऊपर भागता था, लेकिन ये जो है आपको इसमें गिरावट देखने को मिल रही है। ये गिरावट है बीस फरवरी 2020 की, इसमें बहुत बड़ी गिरावट आई थी। और आपको पता होगा 20 फरवरी 2020 को क्या हुआ था। 20 फरवरी 2020 को जो कोरोना वायरस था, कोविड नाइन्टीन, वो भारत में फैल चुका था और लॉकडाउन जैसी स्थितियां बनने वाली थी, इसलिए निफ्टी फिफ्टी के सभी स्टॉक में गिरावट हुई थी और ये स्टॉक भी अछूता नहीं था। तो कोरोना काल में यह तेजी के साथ लुढ़का ये स्टॉक, लेकिन जैसे ही कोरोना को लोग समझ गए और इसके टीका वगैरह की खबरें आने लगी कि इसका इलाज हो सकता है, वैसे ही मार्केट में रैली शुरू हुई। और देखिए ये स्टॉक जो है जिस तरह से भागना शुरू किया है, इसको कोई रोक नहीं पाया और ये लगातार भागता जा रहा है। ऐसा क्यों? इसके पीछे क्या कारण था? क्योंकि कोविड नाइन्टीन के समय टेक्नोलॉजी पर बहुत ज़्यादा लोग डिपेंड होने लगे, हर काम टेक्नोलॉजी से होने लगा, कंप्यूटर, मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट, इनका इस्तेमाल इतने व्यापक स्तर पर होने लगा कि इन कंपनियों को दिन दूना रात चौगुना मुनाफा होने लगा और इनको अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स भी मिलने लगे, क्योंकि कोविड में पूरी तरह से दुनिया टेक्नोलॉजी पर डिपेंड हो गई। क्योंकि कोरोना में हम एक दूस-, एक आदमी दूसरे आदमी के पास नहीं जा सकता, तो सब चीज़ों के लिए टेक्नोलॉजी की, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, रोबोटिक्स की मदद ली गई।
अभी भी जो है भारत में ओमिक्रॉन का खतरा बढ़ गया है। अफ्रीका पहले ही ओमिक्रॉन तो आप जानते ही होंगे, ये कोविड नाइन्टीन का एक नया वेरिएंट है जो कि भारत भी पहुंच चुका है। भारत के केरल और राजस्थान प्रदेश में यह पहुंच चुका है और तबाही मचाने के लिए तैयार है, जिसके कारण इस स्टॉक प्राइस में काफ़ी गिरावट हुई है। लेकिन अब जैसे जैसे सेंटिमेंट्स ठीक हो रहे हैं मार्केट के, ये फिर से रॉकेट बनने के लिए तैयार है और उसी प्रकार से रिकवरी होगा और अपने 52 वीक स्टॉक प्राइस को क्रॉस करेगा। तो उसके लिए आपको पहले की तरह ही तीन से पाँच साल तक इंतज़ार करना होगा। अब चलिए ओवरव्यू में इसकी परफॉर्मेंस चेक कर लेते हैं। परफॉर्मेंस को चेक करना ज़रूरी है जिससे कि आपको समझ में आ जाए कि इसमें सबसे बढ़िया एंट्री लेने का समय कब होता है और कब इसमें प्रॉफिट बुक किया जा सकता है। तो टुडेज लो की अगर बात करें तो इसमें एक हज़ार दो सौ पंद्रह रुपये आज का लो है और आज का हाई जो है एक हज़ार दो सौ तीस रुपये सत्तर पैसे है और अभी यह अपने टुडेज लो से इसमें गिरावट हुई है। अगर हम 52 वीक लो की बात करें तो एट हंड्रेड फोर्टी रुपीज एट्टी पैसे है और 52 वीक हाई की बात करें तो ये है एक हज़ार तीन सौ सतहत्तर रुपये। तो अपने 52 वीक हाई से ये स्टॉक काफ़ी गिर चुका है, जिससे पता चलता है कि अब इसमें बाइंग होनी चाहिए। इसमें ख़रीदारी का एक मौका फिर से मिला हुआ है, जिससे पता चलता है कि इस स्टॉक में ख़रीदारी की जा सकती है। अब अगली बात जो आपको ध्यान रखना है, वॉल्यूम। इसका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है। इसका वॉल्यूम जो है सत्ताईस लाख बावन हज़ार इक्यावन है। आपको हमेशा हाई वॉल्यूम वाले स्टॉक में ही निवेश करना चाहिए, जिससे कि आप कभी भी ज़रूरत पड़ने पर इस स्टॉक में प्रॉफिट बुक कर सके, निकल सकें। अगर आप किसी छोटी कंपनी के स्टॉक में निवेश करेंगे तो उनका वॉल्यूम कम होगा, तो हो सकता है कि आपका स्टॉक जब आप चाहें तो ना बिके। तो वॉल्यूम को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी होता है। मार्केट डेप्थ की बात करें तो इसमें आज बाई ऑर्डर क्वांटिटी जो है 31.36% है और सेल ऑर्डर क्वांटिटी जो है 68.64% है। इससे देखकर पता चलता है कि मार्केट में आज सेलर हावी हैं और जो है बायर्स की संख्या आज के दिन कम है। तो इसको देखकर भी पता चलता है कि आज सेलर्स हैं तो आज अच्छे से खरीदारी करिए, माल आपको सस्ते में मिल जाएगा। एनालिस्ट की एस्टिमेट्स को अगर हम देखें तो इसमें 74% एनालिस्ट HCL टेक्नोलॉजी में बाई की सलाह दे रहे हैं। देखिए ये पूरा ग्रीन है, 74% एनालिस्ट इसमें बाई की सलाह दे रहे हैं, 18% इसको होल्ड करने की सलाह दे रहे हैं और 8% जो है इसको सेल करने की सलाह दे रहे हैं। और इस स्टॉक में 39 एनालिस्ट ने इसके स्टॉक के फंडामेंटल्स चेक किए हैं, टेक्निकल्स चेक किए हैं, इसके बाद वो ऐसी सलाह दे रहे हैं। तो ज़्यादातर एनालिस्ट को बाई करने की सलाह दे रहे हैं और मेरा भी मानना है कि स्टॉक में बाई करना चाहिए। दो तीन से पाँच साल में डेफिनेटली आप बहुत सारा पैसा कमाएंगे, चार गुना पाँच गुना। और तो अब ये स्टॉक रॉकेट बन चुका है और तो इसमें बहुत प्रॉफिट मिलने की उम्मीद की जा सकती है। चलिए अब इसके फंडामेंटल्स को देख लेते हैं। फंडामेंटल्स को जानना भी ज़रूरी है, ऐसा नहीं कि आप सिर्फ स्टॉक को खरीद के बैठ जाएं और पाँच साल तक बैठे ही रहें बिना कुछ देखे। इनके फंडामेंटल्स को जानना बहुत ज़रूरी है। फंडामेंटल्स देखकर समझकर हमें हमारे मन में धैर्य आता है कि इस स्टॉक में बने रहना चाहिए लंबे समय तक। तो इसके फंडामेंटल्स में सबसे पहले मार्केट कैप देखा जाता है। मार्केट कैप जो है तीन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ सत्ताईस करोड़ रुपीज़ का है, जिससे पता चलता है कि ये एक लार्ज कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप बहुत ज़्यादा है। अगर आप इसका पी देखेंगे तो पी है इसका छब्बीस दशमलव जीरो आठ और पी बी देखेंगे तो फाइव पॉइंट टू टू। तो पी से आप क्या समझते हैं? पी अगर बीस से ज़्यादा है तो स्टॉक महंगा होता है, लेकिन अच्छी क्वालिटी के स्टॉक हमेशा महंगे होते हैं, वो सस्ते में नहीं मिलते हैं। HCL को टेक्नोलॉजी का जो स्टॉक है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, उसमें ग्रोथ अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है, इसलिए इसका पीई ज़्यादा है। इसका पीबी जो है 5.22 है। इसका मतलब ये स्टॉक अपने जो वास्तविक मूल्य है, जिसको बुक वैल्यू कहते हैं, उसके उससे पाँच गुना से अधिक पर ट्रेड कर रहा है। इसका मतलब सौ रुपये के स्टॉक के लिए लोग पाँच सौ रुपये देना चाहते हैं, क्योंकि जानते हैं कि फ्यूचर में, भविष्य में इसकी कीमत और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है, इसलिए लोग महंगे में भी इसका माल उठाने के लिए तैयार हैं। इसका इंडस्ट्री पी देखिए 31.60 है, क्योंकि आजकल टेक्नोलॉजी वाली कंपनियों की डिमांड बढ़ी है, इसलिए इसका इंडस्ट्री पी ज़्यादा हो गया है। लेकिन इस इस स्टॉक का पी 26 है। इससे पता चलता है कि यह स्टॉक जो है अपने इंडस्ट्री पी से कम पर ट्रेड कर रहा है और इसमें बाइंग की बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है। शायद इसका पी भविष्य में और बढ़ेगा और तब ये स्टॉक कहीं और ज़्यादा महंगा हो जाएगा। आरओई जो है 22.07% है। आरओई का मतलब होता है return on equity. Return on equity अगर 20% से ज़्यादा है तो वो बहुत अच्छा माना जाता है। इसका ईपीएस जो है 48.73 है। इसकी डिविडेंड यील्ड 2.13% है, तो इसकी डिविडेंड यील्ड भी बहुत अच्छी है, ग्रोथ भी बहुत अच्छी है, तो ये सोने पे सुहागा है। ये ग्रोथ स्टॉक भी है और डिविडेंड भी 2.13% का दे रहा है। ऐसा डिविडेंड वाले स्टॉक्स जो हैं आपको ढूंढने पर भी नहीं मिलेंगे जिसमें ग्रोथ और डिविडेंड दोनों की क्षमता हो। इसकी बुक वैल्यू जो है है। चलिए अब इसके फाइनेंशियल पर नज़र डालते हैं कि इसके फाइनेंशियल कैसे हैं। फाइनेंशियल को जानना बहुत ज़रूरी है, ये आपको डिसीजन लेने में मदद करते हैं कि स्टॉक में कब सेल करना चाहिए, कब बाई करना चाहिए। अगर स्टॉक के फाइनेंशियल अच्छे हैं तो इस स्टॉक में बने रहिए, लेकिन अगर स्टॉक के फाइनेंशियल बिगड़ जाते हैं तो उसमें आप प्रॉफिट बुक कर निकल सकते हैं। तो रेवेन्यू की बात करें, हम अभी क्वार्टर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो है इसके रेवेन्यू में तेज़ी से बढ़त देखी जा रही है। हर क्वार्टर में इसके रेवेन्यू में बढ़त हो रही है। देखिए सितंबर 2020 में जहां इसका रेवेन्यू 251 था, नेक्स्ट क्वार्टर में इसकी रेवेन्यू जो है 262, फिर 270, फिर 272 और फिर 279। हर क्वार्टर में इसके रेवेन्यू में बढ़त हो रही है। प्रॉफिट देखिए, प्रॉफिट भी ज़बरदस्त ग्रोथ कर रहा है, 43 से 44 हो गया, 33 से 43 हुआ था। और ठीक है, दिसंबर 20 में तो इसमें कोविड नाइन्टीन की प्रॉब्लम हुई थी, इसका प्रॉफिट कम हुआ था। अगर नेटवर्थ की बात करें तो नेटवर्थ तेज़ी से बढ़ रहा है, 818 से 838 हो गया है। ठीक है, तो इसका नेटवर्थ भी बढ़ा है। तो ज़्यादा चेंज हमें ईयर ऑन ईयर देखने को मिलता है, तो ईयर ऑन ईयर ईयरली देख लीजिए, इसका रेवेन्यू जो है या नेटवर्थ देखिए ईयरली कितनी तेज़ी से ग्रोथ हो रही है। पहले इसका 514 था, अब 840 हो गया है। धीरे धीरे इसका रेवेन्यू जो है रॉकेट बन गया है और काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। प्रॉफिट भी देखेंगे तो प्रॉफिट जो है 126 से बढ़कर 136, 144, 155, 168 पहुंच गया है। तो अगले साल भी इसका प्रॉफिट बढ़ेगा ही। रेवेन्यू देखिए तो रेवेन्यू जो है छः सौ अंठानवे से सात सौ चौरासी, आठ सौ तिरसठ, नौ सौ चौरानवे और एक हज़ार को पार करके एक हज़ार सत्रह हो गया है। तो इसके जैसा स्टॉक पाना मार्केट में बहुत मुश्किल है और इसकी फाइनेंशियल को देखकर आप समझ गए होंगे कि स्टॉक के फंडामेंटल्स कितने मजबूत हैं। चलिए इस कंपनी के बारे में और जानते हैं कि इस कंपनी का कारोबार कैसा है, ये किस प्रकार की सेवाएं जो हैं देती हैं। तो HCL Technology Limited is engaged in providing a range of software development services. तो इनका मुख्य व्यवसाय जो है HCL का, ये सॉफ्टवेयर बनाते हैं, business process outsourcing service and information technology, IT infrastructure service. तो IT infrastructure service भी ये देते हैं। The company segment include software services, infrastructure management services and business process outsourcing services. The software service segment provides application development and maintenance, enterprise application software as a service, application services and engineering and research and development. तो ये सॉफ्टवेयर सर्विस प्रोवाइड करने के साथ रिसर्च एंड डेवलपमेंट का भी काम करते हैं, जिससे कि कंपनी की ग्रोथ बढ़ती रहती है। किसी कंपनी की ग्रोथ उसके आर एन डी पर डिपेंड करती है। कंपनी जितना ज़्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसा खर्च करेगी उतना ही ज़्यादा कंपनी की ग्रोथ भी होगी। सर्विसेज टू ग्लोबल कस्टमर्स, इनका जो व्यापार है, बिजनेस है, केवल भारत देश में नहीं है, विदेशों में भी ये बिजनेस करते हैं और विश्व भर में इनकी जो बिजनेस है फैला हुआ है। The infrastructure management service segment involves managing customers IT assets. ये कंपनियों का IT asset manage करते हैं, जैसे कि कंप्यूटर्स, लैपटॉप, सॉफ्टवेयर्स, ये सभी मैनेज करने का काम जो है HCL technology बखूबी कर रही है। The business process outsourcing service segment include contract centre and help desk services. ये जो है दो प्रकार की सर्विस देते हैं, एक तो कॉन्ट्रैक्ट सेंटर है इनके और हेल्प हेल्प डेस्क सर्विसेज भी हैं। The company delivers its solution across select vertical including financial services, manufacturing, retail and customer products, media, publishing, entertainment, public services, energy and utility, healthcare and travel, transport and logistics. तो ये कंपनी सभी क्षेत्रों में अपना कब्जा जमा रही है और सभी क्षेत्रों में काम कर रही है। इन्होंने जो है हेल्थ केयर में भी अपना बिजनेस फैला लिया है, ट्रैवल में भी, ट्रांसपोर्ट में भी, लॉजिस्टिक में भी, एनर्जी में, मतलब ये जो है आ, कई क्षेत्रों में अपना पैर जमा रही है, जिससे कि ये दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की कर सकें। इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन जो है HCL technology limited है। इसके मैनेजिंग डायरेक्टर जो हैं सी कुमार हैं। ये कंपनी जो है फाउंड हुई थी 1991 में, इसका मतलब जो है इसको लगभग 30 साल हो चुके हैं। एनएसई सिंबल जो है HCL Tech है और ये HCL का सिंबल है। चलिए शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात कर लेते हैं। इस, इस, इस कंपनी में प्रमोटर्स ने 60.33% की होल्डिंग लेके रखी है। प्रमोटर होल्डिंग देखकर पता चलता है कि इसमें प्रमोटर्स ने जी खोलकर खरीदारी की है और आगे समय में इस कंपनी में ग्रोथ होने के अच्छे चांसेस हैं कि क्योंकि प्रमोटर्स ने जमकर माल उठाया हुआ है इसमें। फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की अगर देखें तो उन्होंने 22.30% की होल्डिंग बनाई है और म्यूचुअल फंड हाउस ने 7.84% की होल्डिंग बनाई है। तो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने भी इस पर अच्छा पैसा लगा के रखा है, क्योंकि वो जानते हैं HCL जो है लॉन्ग टर्म में उनको मालामाल कर देगा, इसीलिए उन्होंने इतनी सारी होल्डिंग बनाकर रखी है। ये फॉरेन इंस्टीट्यूशंस रिसर्च पर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं और वो उन्हीं कंपनियों में पैसा लगाते हैं जिनसे उनको जिनमें उनमें उनको ग्रोथ नज़र आती है। और HCL technology एक ऐसा ही स्टॉक है स्टॉक है जो कि आपके पैसे को कई गुना करने वाला है। टॉप म्यूचुअल फंड ने भी HCL में खरीदारी करके रखी है, जैसे कि बीएनपी परिबास आर्बिट्रेज फंड की इसमें 6.37% की होल्डिंग है, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप 4.98% की होल्डिंग है, SBI flexi fund 4.7% की होल्डिंग है, Aditya Birla Sun Life flexi cap इनकी 4.68% की होल्डिंग है। तो अधिकतर म्यूचुअल फंड ने इसमें फाइव फाइव टू सिक्स परसेंट की होल्डिंग लेके रखी है। इस तो अब इससे निष्कर्ष क्या निकल कर सामने आता है कि अगर आप एक लाख रुपए स्टॉक मार्केट में लगाना चाहते हैं तो आप इसमें five to six percent HCL technology के स्टॉक खरीद सकते हैं। मतलब एक लाख में से पाँच से छः हज़ार रुपये का HCL technology का स्टॉक आप रख सकते हैं। तो अभी भी अगर आपने इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल बटन को हिट कर दीजिए, जिससे कि थोड़ी ही देर में मेरा अगला वीडियो आने वाला है उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलेगा। वीडियो को लाइक करिए और शेयर कर दीजिए अपने सभी WhatsApp group, Telegram group, Facebook group, Instagram group और जहां भी आपके ग्रुप्स हैं, रिलेटिव्स हैं, मित्र हैं, दोस्त हैं, जिससे कि वो इस वीडियो को देखकर इस मौके का लाभ उठा सकें और कमाई कर सकें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।